हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ सरस्वती और सरस्वती के Saras vlog में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, बेंगलोर से आ चुकी हूँ। आप बैग देख सकते हो कि ये अपना रूम है और बैग वैग ना जब कहीं जाओ तो इतने सारे काम हो जाते हैं। आ तो गए थे शाम को ही, लेकिन उतना बढ़िया तबीयत भी नहीं था, आवाज़ से ही लग रही होगी आप लोगों को भी। तो शाम को आए थे छः बजे पहुँचे थे घर पे, आए बनाए खाए, तब तक दो गेस्ट भी आ गए। मतलब ये गेस्ट वगैरह आ जाते हैं तो थोड़ा सा और लग जाता है कि भाई ऐसे तो हम सूखा रूखा कुछ भी बना लेते हैं, लेकिन कोई आ जाता है तो टाइम लग जाता है। तो बैग वैग मैंने शाम को नहीं खाली किया था तो ऐसे ही छोड़ दिया था। और खाना वगैरह बनाने में ना मुझे काफ़ी टाइम लग गया, खाने में नौ बज गए, फिर गेस्ट गए तो दस बज चुके थे। तो उनके जाने के बाद फिर हमने ना खाना ना खा के सो गए थे। और सुबह उठे, नहाए, थोड़ा सा पूजा वगैरह करे और फिर आ गए अपना बैग के खोलने। तो कई कपड़े रहते हैं ना, बाहर से आओ तो सिम सिम सा रहते हैं, गीले रहते हैं। और जिस दिन आना था उस दिन संधू का रूम भी चेंज हुआ था, तो मैं कुछ भी नहीं कर पाई थी, जैसे तैसे बैग में कपड़े ही ऐसे ही डाल दी थी। तो कपड़े जो गंदे वाले थे दो चार जोड़ी, उसको मैंने निकाल दिया है। अभी आज बृहस्पतिवार है तो मैं आज नहीं मशीन में डाल रही हूँ, कल धुलूँगी इसे। धूप भी नहीं है, थोड़ा थोड़ा बारिश हो रहा है हल्का हल्का। और उसके बाद कपड़े को मैंने निकाल दिया है और अब डाल दूँ, बनाऊँगी चाय बढ़िया सा, क्योंकि तीन चार दिनों से ना बढ़िया सा चाय भी पीने को नहीं मिला। ट्रेन वाला चाय चार दिन में तो दिमाग ख़राब हो जाता है पी पी के वो वाली चाय। तो मैं अपने पसंद के चाय बनाऊँगी और क्या <laughs> करूँगी ना, वो जो चूड़ा मैं भूनती हूँ हमेशा वो वाला भून दूँगी चूड़ा, और चूड़ा चाय मैंने नाश्ता लूँगी। अभी मैं पहले लग गई थी कपड़ों में क्योंकि अम्मा पूजा कर रहे थे तो साथ में ही पीते हैं चाय। तो अब अम्मा भी घंटी बजा <laughs> रही हैं, अब आ जाएँगी, उसके बाद हम दोनों लोग बैठ के चाय पी लेंगे आराम से। और यहाँ पे जैसे होता है ना कि सुबह सुबह बहुत सारे काम होते हैं, तो आज मैंने बहुत सारे काम तो नहीं बोलूँगी कि बहुत सारे काम मैंने किया है, थोड़ा सा ही काम करा, जैसे कि पूजा वगैरह करा, कपड़े बैग से खाली करी, फूल पत्तियाँ थोड़ा सा अपने छत पे गई देखा तो वहाँ पे थोड़ी सी सब्जी फरी हुई थी, तो जैसे थोड़ी सरपुतिया, थोड़ा सा बोड़ा और कद्दू का थोड़ा सा पत्ता निकला था, मतलब उसका जो कड़ी होता है ना, कली निकलता है, उसकी सब्जी बहुत टेस्टी बनती है, तो मैं थोड़ा सा वो ले आई हूँ। अब उन सबको चीज़ मैं बनाऊंगी। अब आज आप सबके साथ बहुत हेल्दी सी एक रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो रेसिपी क्या है जो मतलब आज जो मैं बनाऊंगी, क्योंकि ये भी कई दिनों से ना खाली वाइट चावल खा खा के, अपने शुगर वाले पेशेंट के लिए तो वाइट चावल बहुत ही नुकसानदायक है, जहाँ तक हो सके ना नहीं खाना चाहिए। और खाना भी है तो आपको अपना ब्राउन राइस लीजिए और ब्राउन राइस खा लीजिए। तो देखिए चाय भी हमारा हो चुका है। अब हम बना रहे हैं दाल, पहले दाल बना लेते हैं, उसके बाद राइस की बारी आएगी। तो राइस मैं आप लोगों के साथ पूरा शेयर करने वाली हूँ, क्योंकि ब्राउन राइस बहुत लोग खाने से कतराते हैं, सोचते हैं कि नहीं नहीं ये काला सा दिख रहा है, अच्छा नहीं दिख रहा है, मोटा है। पर फ्रेंड्स जो मोटा रहता है काला, वो ब्राउन राइस जो होता है ना, उसको उबाला जाता है पहले, उसके बाद उसको सुखाया जाता है, फिर कुटाया जाता है। मतलब बहुत मुश्किल से ब्राउन राइस तैयार होता है। तो भाई इतने मुश्किल से हमारे किसान हमें, हमारे तक इतनी अच्छी चीज़ें भिजवाते हैं तो भाई हमें भी उसका इस्तेमाल सही जगह पे करना चाहिए और अपने सेहत को ध्यान में रखते हुए करना चाहिए। तो सप्ताह में जब भी आपको चावल खाना तो आप ब्राउन राइस बना लीजिए। अच्छा कहते हैं ना ब्राउन राइस से जो हम जितना वेट हमें बढ़ाना बढ़ता है वाइट राइस से तो कहते हैं ब्राउन राइस से बिल्कुल भी वेट नहीं बढ़ता है तो उसे आप बिंदास खा सकते हो। लेकिन एक चीज़ है ना कि किस कोई भी चीज़ आप खाइए तो ये के लेवल में खाइए मतलब सही मात्रा में लीजिए। और ये देखिए मतलब सब्ज़ी हमारी बनी है तो आज मैं बनाऊंगी ना ब्राउन राइस और ये जो सब्ज़ी मैं छत पे निकला हुआ था मेरे गमले में, वो बना रही हूँ। थोड़ी सी आलू की चोखा बना रही हूँ, चोखा बहुत टेस्टी बनता है। तो कुछ चीज़ें हो चुके हैं और कुछ हो रहे हैं। और मैं थोड़ा सा क्या करूँगी, बर्तन धुल लूँगी, क्योंकि अभी तक मैंने चाय वाला बर्तन भी नहीं धुला था, क्योंकि छत पे चले जाओ ना तो कुछ ना कुछ काम ही रहता है छत पे। जैसे गमलों का रहता है तो कुछ साफ़ सफाई कर दो, किसी की पत्तियाँ सूखी हुई उसको तोड़ दो। तो मैंने चाय वाला बर्तन भी नहीं धुला था तो वो भी हमने धुल लिया है और लगभग हमारा खाना बिल्कुल बनके तैयार हो चुका है। बस चावल मैं बाद में बनाती हूँ क्योंकि ठंडा चावल ना हमें बिल्कुल भी नहीं पसंद है, गरम गरम चावल बनता है तभी सब लोग खा लेने। तो लास्ट में अब देखो मैं चावल ले रही हूँ तो एक बड़ा बर्तन जैसे कढ़ाई मैंने ले लिया धुलने के लिए, आप कोई भी बर्तन ले लीजिए सब में हो जाएगा। और इसमें डाल देंगे दो कप ब्राउन राइस। ये बहुत अच्छी राइस होती है फ्रेंड्स, ज़रूर इसे एक बार ट्राई करिएगा। अब इसे क्या करेंगे, चार पांच बार हम अच्छे से वॉश करेंगे ताकि जो थोड़ा सा ना ब्राउन है वो निकल जाए। ज़्यादा से ज़्यादा मैं इसको कोशिश करूँगी कि थोड़ा सा ये वाइट दिखने लग जाए। तो चार पांच बार हमने धुल लिया है ना। अब हम इसमें क्या करेंगे, थोड़ी सी गर्म पानी ऐड कर देंगे। गर्म पानी ऐड करने से ना बिल्कुल ये ज़्यादा मात्रा में ज़्यादा वाइट हो जाता है, तो देखने में बच्चे उतना नहीं घबराते हैं कि ये काला काला सा हम कैसे खाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से आप कर दीजिए। और भाई थोड़ा सा नहीं भी अच्छा लगे तो फ़ायदे हैं, तो खाना ही पड़ेगा। दो चार बार आप खाओगे तो आपको खुद ही अच्छा लगेगा। ये बहुत <laughs> अच्छे होते हैं। आप में मतलब मैं कहूँगी ना कि एक बार इसे आप सर्च करके देख लीजिएगा कि मैं झूठ बोल रही हूँ, नहीं बिल्कुल भी झूठ नहीं बोल रही हूँ। हमारे यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल होता है ये ब्राउन राइस। ये तो कहूँ बेंगलोर में ही बोल रहे थे कि मतलब चावल ले आए चावल, लेकिन वहाँ पे मिला नहीं चावल ब्राउन, नहीं तो हम तो वहीं पे बनाते हैं। <laughs> यहाँ घर पे आए तो घर पे था, तो देखिए गर्म पानी में हमने पाँच मिनट डाल दिया था, तो बिल्कुल काफ़ी हद तक ये वाइट हो चुका है। अब हम इसे डाल लेंगे कुकर में।
फ्रेंड्स, आप अगर भगोना में बना रहे हो ना तो काफ़ी टाइम लगता है, कुकर में आसानी से हो जाता है। तो अब हमने जैसे दो कप राइस लिया है, अब चार कप इसमें पानी डालेंगे। अगर आप ज़्यादा सॉफ्ट पसंद करते हो तो आप क्या करो, इसमें साढ़े चार कप पानी ऐड कर दीजिए। बस इससे ज़्यादा बिल्कुल भी मत डालिएगा। हमें खिला खिला सा चाहिए, इसलिए हमने डाला है चार कप। बहुत लोग इसे सॉफ्ट पसंद करते हैं तो थोड़ा सा पानी इस बढ़ा दीजिएगा, ठीक है? जैसे आधा कप से थोड़ी कम ही डालिएगा। इस तरह से साढ़े चार कप, पौने चार कप इस तरह से कर दीजिएगा, ठीक है? तो उबाल आ गया है। अब हम पहले से ढक्कन नहीं लगाए थे, जो उबाल आने के बाद इसका हम ढक्कन बंद कर देंगे और इसके बाद हम तीन सीटी आने तक, जैसे हमारे जो वाइट वाला राइस है वो जल्दी हो जाता है, ये थोड़ा सा समय लगता है, वो तो दो सीटी एक सीटी में हो जाता है, बट ये तीन सीटी लगेगा। तो तीन सीटी में हमारा ये राइस तैयार हो जाएगा। तो अब हम गैस कर देते हैं बंद, तीन सीटी आ चुकी है और ऐसे ही हम इसका ढक्कन बिल्कुल भी नहीं हटाएँगे जब तक भाप अपने आप ही ना निकल जाए। फिर देखिए मैंने कुछ भी नहीं करा, ऐसे छोड़ दिया था और ये भाप निकल गया है और ब्राउन राइस हमारे बिल्कुल बन के तैयार है। तो जैसा मैंने कहा था ना, मैं खिली खिली सी बनाऊंगी, तो देखिए बिल्कुल एक एक चावल अलग अलग है, बहुत बढ़िया से ये पक चुका है। अब देखिए मैं इसे किसके साथ बना रही हूँ, जिस चीज़ से हमारे घर में जैसे पसंद है सबको। तो मैंने चावल तो निकाल दिया है और ये जो सब्जी है ये है और दाल है इसके साथ, चोखा आलू का, प्याज और इसके साथ आप नींबू भी ले सकते हो। और मैं तो इसके साथ देने वाली हूँ अचार। और इसमें दाल में ना घी डाल दीजिए, बहुत अच्छे लगते हैं घी के साथ। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आज की ये रेसिपी, आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। हमें इंतज़ार रहेगा आपके कमेंट का। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये आज का थाली बिल्कुल बन के तैयार है। तो ये आज की हमारा सुबह का <laughs> मतलब दोपहर का लंच है। तो बनके बिल्कुल रेडी है, दाल, चावल, सब्जी और सलाद, चोखा और अचार।